लोकसभा चुनाव के बाद सरकार से छात्रों की उम्मीदें एक बार फिर बढ़ गई है और यही वजह है कि छात्र लगातार नौकरी की मांग कर रहे हैं। मीडिया कर्मी से संपर्क कर रहे हैं और कह रहे हैं कि वो सरकार से पूछें कि आखिर सरकार कब उन्हें नियुक्ति पत्र देगी या फिर कब नई वैकेंसियां निकालेगी। आप सब ने देखा कि किस तरह से JSSC-CGL की परीक्षा हुई और उसे कैंसिल कर देना पड़ा और अब लोकसभा चुनाव के बाद छात्र एक बार फिर जोर शोर से आवाज़ उठा रहे हैं कि जल्द से जल्द JSSC-CGL की परीक्षा ली जाए और चुनाव से पहले उन्हें नियुक्ति पत्र भी सौंप दी जाए। जो बातें निकलकर सामने आ रही है उसके अनुसार कहा जा रहा है कि सितंबर महीने में JSSC-CGL की परीक्षा ली जाएगी। तो ऐसे में अब छात्र पूछ रहे हैं कि आखिर फिर सरकार नियुक्ति पत्र कैसे दे पाएगी। ऐसे में सरकार तक आवाज़ पहुंचाने के लिए सैकड़ों की संख्या में छात्र कल झारखंड के अलग-अलग शहर में सड़क पर उतरने वाले हैं। क्या कुछ छात्रों का कार्यक्रम है, अपने सहयोगी सूरज से जानते हैं। सूरज, क्या कार्यक्रम है, JSSC-CGL परीक्षा की मांग को लेकर क्या कर रहे, कर रहे हैं छात्र?
देखिए, कल तो एक राजधानी रांची, इसके बाद हजारीबाग, कोडरमा और चतरा में ये चार ज़िले हैं, राजधानी सहित चार ज़िले हैं। और इन चार ज़िलों में जो स्टूडेंट्स हैं, जो abhiyarthi हैं, जो प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करते हैं, वो लोग फ्लैश मार्च निकालने वाले हैं, जिसमें वो मोबाइल का जो वो फ्लैश लाइट है वो जलाकर अ, अ, मार्च निकालेंगे, प्रदर्शन करेंगे और एक पदयात्रा जैसा होगा जिसमें वो लोग JSSC-CGL सहित अन्य जो प्रतियोगी परीक्षाएं हैं उसका कैलेंडर जारी करने की मांग करेंगे और इसके अलावा परीक्षा जल्दी लेकर जल्दी से जल्दी रिजल्ट जारी करके नियुक्ति देने की भी मांग इसमें की जाएगी। और ये मांग जो है, उनका कहना है कि अगस्त महीने में वो चाहते हैं कि JSSC-CGL सहित तमाम जो प्रतियोगी परीक्षाएं लंबित हैं उनको ले लिया जाए और परिणाम जो है वो सितंबर तक जारी करके उनको नियुक्ति पत्र दे दिया जाए। इसकी वजह यह है कि विधानसभा चुनावों को लेकर झारखंड में सितंबर के अंतिम तक में अक्टूबर से आचार संहिता लागू हो जाएगी और इसके बाद जो है सरकार जो है किसी भी तरह की योजना परियोजना लागू नहीं कर सकती, कोई नया ऐलान नहीं कर सकती, नियुक्ति नहीं दे सकती, ये सब लोग जानते हैं। और ऐसा हुआ है पिछली सरकारों में। आप जानते हैं कि पिछली सरकारों में हाई स्कूल जो भर्ती परीक्षा है वो अटक गई थी, पंचायत सचिव भर्ती परीक्षा फाइनल होने के बाद, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने के बाद अटक गई थी और इसके बाद नियुक्ति के लिए उनको तीन साल और इंतजार करना पड़ा, मतलब एक नियुक्ति के लिए उनको पाँच साल का लंबा इंतजार करना पड़ा। तो वो डर कहीं ना कहीं अभ्यर्थियों में है और वही डर ये लोग बार-बार बता रहे हैं। आपको बता देंगे कि पिछले कई दिनों से जब भी मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन से ये सवाल पूछा जाता है कि वो कब नियुक्तियां निकाल रहे हैं, तो ये तो कहा गया सरकार की तरफ से कि पैंतीस हज़ार सरकारी पदों पर जल्दी ही वैकेंसी निकलने वाली है, उनको पूरा कर लिया जाएगा। लेकिन समस्या इस बात की है कि JSSC या जेपीएससी जो भी आयोग प्रतियोगी परीक्षाओं का आयोजन कराती है, उनकी तरफ से कोई कैलेंडर जारी नहीं किया जा रहा है कि कब परीक्षाएं ली जाएंगी और यही वजह है कि ये आशंका बढ़ती जा रही है। सन्नी।
तो बिल्कुल सूरज ऐसा बता रहे हैं कि रांची, हजारीबाग और चतरा शहर में कैंडल मार्च निकाला जाएगा। ये कैंडल मार्च दरअसल मोबाइल का फ्लैश लाइट जला के निकाला जाएगा, मतलब हाईटेक कैंडल मार्च के जरिए सरकार तक, सरकार के कानों तक ये बात पहुंचाना चाहते हैं कि आप जल्द से जल्द JSSC CGL के साथ साथ अन्य परीक्षाएं लीजिए चुनाव से पहले खास करके। आप समझिए कि छात्र इस बात को लेकर बराबर कर रहे हैं कि ये जो जेपीएससी हो या फिर JSSC हो, दोनों आयोग एक परीक्षा का कैलेंडर तक नहीं बना पाती है। अगर बनाती भी है तो उस हिसाब से कभी परीक्षाएं नहीं ले पाती है। आप देखिए कि कैलेंडर नहीं बनाने का ही परिणाम है कि अभी JSSC और जेपीएससी दोनों की परीक्षाएं एक साथ हो गई, एक ही दिन में हो गई। आप समझिए कि एक ही स्टेट में दो आयोग है और दोनों आयोग में लग रहा है कि कोई बातचीत नहीं हो पा रही है। अगर बातचीत हो पाती, देख पाते कि आखिर उनके परीक्षा का डेट क्या है, इनके परीक्षा का डेट क्या है, तो फिर ये एक ही साथ परीक्षा नहीं होती। और कई छात्र जो इस बार जेपीएससी के पीटी पास हुए थे, वो अगर सहायक शिक्षक के परीक्षा में भी शामिल होने वाले थे, दोनों में से कोई एक चुनना पड़ा क्योंकि दोनों की परीक्षा का डेट एक ही दिन था। लेकिन अब सवाल है कि छात्र अब सड़क पर उतर रहे हैं। सड़क पर उतरकर कल छात्र राजधानी रांची, हजारीबाग और चतरा सहित कई और जिलों में सरकार तक अपनी बात पहुंचाएंगे कि जल्द से जल्द उन्हें उनकी नियुक्ति की जाए, बहालियां निकाली जाए, परीक्षा जो हो वो बिल्कुल पारदर्शी हो, पेपर लीक नहीं हो, क्योंकि पिछली बार जिस तरह से देखने को मिला उस तरह का मामला इस बार सामने नहीं आना चाहिए। तो ये छात्र लगातार अपील कर रहे थे कि आप तक ये खबर पहुंचाए, सरकार के कानों तक भी ये बात पहुंचाएं कि परीक्षा की तैयारी करते करते छात्र अब कितने ऊब चुके हैं। अब जल्द से जल्द परीक्षा को लेकर खास करके सरकार को एक अलग से बैठक करनी चाहिए। हालांकि पिछले दिनों बैठक हुई आयोग के साथ, उसके बाद कहा भी गया कि अब जल्द जल्द सब कुछ होगा, लेकिन फिलहाल वैसा कुछ अभी नहीं दिख रहा है, खास करके JSSC CGL को लेकर। शुक्रिया।
बायोम मेडिकल प्रिपरेशन का एकमात्र संस्थान जहां है complete digital classrooms, individual doubt counters, video lectures, student tracking system, library facility, 100% result oriented rankers batch, study package and class notes in PDF.
Jharkhand के इतिहास में पहली बार नीट यूजी में 700 मार्क्स पार, टेंथ पास स्टूडेंट्स के लिए फाउंडेशन कोर्स और 11th पास स्टूडेंट के लिए fresher course, twelfth pass students के लिए टारगेट कोर्स 18 अप्रैल से शुरू हो रहे हैं। Contact Biome.
The Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.